हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैटी स्क्विक किचन आज हम बनाएंगे सोया चाप काठी रोल फ्रेंड्स हम सभी को काठी रोल या रैप्स काना बहुत अच्छा लगता है आज हम उसको सीखेंगे घर पे असान तरीके से कैसे बनाए जा सके रोल बनाने के लिए हमें चाहिए कटा हुआ टमाटर एक कटी हुई हरी मिर्चे दो से तीन अद्रक लसन का पेस्ट आधा चमच मियोनीस टमैटो सॉस कटे हुए प्याज एक साबू जीरा एक चौथाई चमच हल्दी पाउडर एक चौथाई चमच लाल मिर्च एक चौथाई चमच नमाक स्वाद अनुसार चाट मसाला पाउडर विनिगर सोया सॉस और सोया चाप ये आपको बजार में बड़ी ही असानी से मिल जाएगा साथ ही हमें चाहिए निम्बू का रस और आटा ये हमने नॉर्मल आटा जैसे गुंदते हैं वैसे हमने आटे को गुंद के रखा है तो आईए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम गुंदे वे आटे से रोटी बना लेंगे जैसे हम नॉर्मली रोटी बेलते हैं वैसे रोटी की तरह बेल के इसको हमें पराठे की तरह सेखना है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सबस्क्राइब करें और हम बेल आइकन को जरूर दवाएं हमारे सब जुड़े रहने के लिए अब हम तवे में इसको सेख लेते हैं इसको दोनों तरफ से अच्छे से सेखेंगे और थोड़ा सा ओयल लगा के पराठा बना लेंगे जब पराठा बन जाए, तो हम इन सब को तयार करके एक साथ रख लेते हैं अब हम सोया चाप लेंगे ये सोया चाप विदाउट कलर वाला है, आप चाहे तो कलर वाला भी ले सकते हैं मार्केट में दोनों ही अविलेबल हैं सबसे पहले हम सोया चाप में से इस स्टिक को अलग कर देते हैं और इसको छोटे-छोटे पीसेज में काट लेंगे अब हम सोया चाप की स्टफिंग तयार करते हैं स्टफिंग बनाने के लिए सबसे पहले एक नॉन स्टिक पैन में हम डालेंगे एक से दो चमज तेल उसमें डालेंगे बारी कटे हुए प्याज उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा अदरक लसन का पेस्ट अब हम इसमें एड़ करते हैं बारी कटे हुए हरी मिच और इसको थोड़ा सा चला लेंगे इसको जादा दिर तक नहीं पकाना हलका सा टॉस करना है जब प्यास थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं इसमें एड़ कर देंगे सोया चाप जो हमने काट के रखा है फिर हम इसमें डालेंगे थिन स्लाइस किये हुए टमाटर अब इसमें डालते हैं थोड़ा सा नमाग स्वाथ अनुसा फिर डाएंगे हल्दी पाउडर अब हम इसमें डालते हैं साबू जीरा या जीरा पाउडर फिर डालते हैं लाल मिर्च पाउडर अब इसको थोड़ा सा अच्छे से मिला लेते हैं अब इसमें स्प्रिंकल करते हैं थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर आदे चम मचके करिए अब हम एड़ करेंगे थोड़ा सा सोय सौस शाथ ही एड़ करते हैं थोड़ा सा विनिगर अब इन सब को फटा फट से मिला लेते हैं थोड़ी दे टॉस करके एक से दू बिनिट तक फिर हमारा ये तयार है तो फ्रेंट्स अब हमारा काठी रॉल बनाने के लिए स्टफिंग भी रेड़ी है और पराठा भी तो चलिए इसको एसेंबल करते हैं जो पराठा हमने बना के रखा था उस पराठे में हम लगाएंगे सबसे पहले मियोनेस मियोनिस लगाने के बाद हम इसमें लगाएंगे टेमेटो केचप आप चाहे तो इसमें थोड़ी पूदेने की चटनी भी लगा सकते हैं अब इसके सेंटर में हम सोया चाप की स्टफिंग जो हमने रेडी करके रखी दी इसको प्लीस करेंगे कुछ इस तरह से इसके उपर डालेंगे थोड़ा सा प्याज थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर लेते हैं और डालेंगे थोड़ा सा निम्भू का रस और इसको रोल बना लेंगे इसको इस तरह से घुमा के रोल बना लेना है और नैपकिन के अंदर फोल्ड करके सर्फ करें I am sure friends ये recipe बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली है So friends, हमारा Soya चाप काथी रोल तेयार है इसको आज ही ट्राइ करें फैमिली और फ्रेंड्स को खिलाए और हमें अपना experience जरूर शेर करके बताए For more such videos Like, Share and Subscribe Don't forget to press the bell icon Thanks for watching